इस वीडियो में हम आपको बिल्ली और चुहे की कहानी बताने वाले हैं एक बार एक बिल्ली थी वो बहुत ही चालांक और चोकस थी और उसकी इसी चालांकी और चोकसी को देखकर चुहे भी साउदान हो गए थे और जब चुहे बिल्ली के हाथ नहीं आ रहे थे एक समय ऐसा आया कि बिल्ली भूख के मारे तडपने लगी एक भी चुहा उसके साथ नहीं आता था क्योंकि वो उसकी आहट सुनते ही तेजी से अपने बिल में छुप जाते थे भूख से बचने के लिए बिल्ली योजना बनाने लगी तभी उसके दिमाग में कुछ आया और वो एक टेवल पर उल्टी लेट गई उसने सभी चुहों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि वो मर चुकी है सारे चुहे बिल्ली को ऐसे लेटा हुआ अपने बिल में ही देख रहे थे उन्हें पता था कि बिल्ली बहुत चालांख है इसलिए उन में से कोई भी चुहा अपने बिल से बाहर नहीं निकले लेकिन बिल्ली भी हार मानने वालों में से नहीं थी वो बहुत देर तक उसी टेबल पर उल्टी लेटी रही धीरे धीरे चुहे को लगने लगा बिल्ली मर चुकी है वो जस्म मनाते हुए अपने बिल से निकलने लगे चुहे जैसे ही बिल्ली के टेबल के पास पहुँचे उसने उचल कर दो चुहे पकड़ लिए इस तरह बिल्ली ने इस बात तो अपने पेट को भर लिया लेकिन चुहे अब और भी ज्यादा सतर्क हो गए दो चुहे खाने के बाद बिल्ली दोबारा भूँख से तडपने लगी क्योंकि चुहे अब बिलकुल भी लापरवाही नहीं बरतना चाहते थे इस बार पेट भरने के लिए एक बार फिर बिल्ली को योजना बनानी थी लेकिन इस बार छोटी योजना काम नहीं आने वाली थी इसलिए बिल्ली ने अब खुद को पूरे आटे से ढख लिया चुवे ने सोचा कि वो आटा है और उसे खाने के लिए आ गए लेकिन एक बुड़े चुवे ने उन्हें रोक दिया उसने ध्यान से आटा देखा तो उसे उसमें बिल्ली का आकार दिखने लगा तभी बुड़े चुवे ने हला मचाना शुरू किया उसे कहा सब अपने बिल में चले जाओ यहां आटे में बिल्ली छुपी है बूढे चुवे की बात सुनकर सारे चुवे अपने बिल में चले गए जब बहुत देर तक एक भी चुवा बिल्ली के पास नहीं पहुँचा तब बिल्ली ठकने की वज़े से उठ खड़ी इस तरह बूढे चुवे ने अपने अनभव से सारे चुवों की जान बचा ली कहानी से सीख बिल्ली और चुवे की कहानी से यह सीख मिलती है कि बुद्धी का इस्तेमाल करके धोके से बचा जा सकता है